गाइस इस वीडियो में बात करने वाले हैं police constable के 30 GK के प्रश्न। अब ये जो प्रश्न है ये पिछले 15 साल में सबसे ज्यादा बार रिपीट हुए हैं और EXAM से पहले इन्हें घोल करके पी जाइएगा। तो ये आपके आने वाले सभी अपकमिंग एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। फर्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे पूछा यह गया है कि भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन कब किया गया था। तो जो पहला संशोधन करा गया था वो करा गया था सन 1991 में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब यहां पे ध्यान रखिएगा कि 10 मई 1951 को यह पहला संशोधन करा गया, जिस टाइम में भारत के प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। अब इसमें क्या करा गया था संशोधन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसलिए बता दे रहा हूं आपको कि जो आपका संविधान है उस संविधान का जो आपका भाग 3 है जो मौलिक अधिकारों को लेकर के बात करता है, वहां पे जो बात करी गई है कि भाषण और अभिव्यक्ति की आजादी, ठीक है ना, ये संशोधन बताता है कि ये भाषण और अभिव्यक्ति की आजादी आम आदमी को दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा यह गया है कि कौन सा राज्य भारतवर्ष में रबर की खेती के लिए प्रसिद्ध है। तो अगर मैं रबर की खेती को लेकर के बात करता हूं तो इसमें केरल प्रसिद्ध है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, यहां पे पूछा यह गया है कि निम्नलिखित में से धावन सोडा का सूत्र है, यानी कि यहां पे आपसे धावन सोडा का सूत्र पूछा गया है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये है आपका N O two C O three, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, यहां पे पूछा यह गया है कि पित्त का मुख्य कार्य है। तो अगर मैं पित्त को लेकर के बात करूं, जिसको इंग्लिश में गाल ब्लैडर कहा जाता है, इसका सही उत्तर हो जाएगा पाचन तथा शोषण हेतु वसा का इमल्सन करना, ठीक है ना। अब देखिए यहां पे आपको कुछ चीजें ध्यान रखनी है, जैसे कि आपसे क्वेश्चन ये पूछ सकते हैं कि पित्त रस कहां से स्रावित होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है लीवर से स्रावित होता है। कुछ इस तरीके की शेप बनी होती है गाइस, ठीक है ना। और यहीं से ग्रीन कलर का जो छोटा सा कनेक्ट होता है जिसको बोलते हैं पित्ता, गाल ब्लैडर, ठीक है ना। और इसका काम क्या होता है, पाचन तथा शोषण हेतु वसा का इमल्सन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पूछा यह गया है कि हीमोग्लोबिन में धातु तत्व होता है। तो हीमोग्लोबिन की अगर मैं आपसे बात करता हूं तो हीमोग्लोबिन में आपको लोहा देखने को मिलेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो अगर मैं हीमोग्लोबिन की बात करूं या मैं इसको बोलूं लोहा या मैं बोलूं इसको फेरिट, सारी बातें सेम है, ठीक है। और एक क्वेश्चन ये कई बार पूछा गया है कि हीमोग्लोबिन किसका तत्व है, तो हीमोग्लोबिन की अगर मैं बात करूं तो पूरा आपको ब्लड पढ़ना पड़ेगा। अब देखिए इस ब्लड को लेकर के बात करूं तो इस ब्लड में आपको चार चीजें देखने को मिलती हैं। एक तो आपका हो जाता है आरबीसी, एक हो जाता है आपका डब्ल्यूबीसी, और फिर आपका होता है प्लाज्मा, और फिर आपका होता है प्लेटलेट्स। तो ये जो आपका आरबीसी होता है, रेड ब्लड सेल्स, इसी के अंदर आपको देखने को मिलता है हीमोग्लोबिन, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह गया है कि कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो कोणार्क मंदिर का जो निर्माण है वो करवाया था नरसिंह देव प्रथम ने, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और अगर ये पूछे भाई कि इसका निर्माण कब कराया गया था, तो ध्यान रखिएगा तेरहवीं शताब्दी में कराया गया था गाइस, ठीक है। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे पूछा यह गया है कि भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? अंतरिक्ष का जनक, ठीक है, अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है विक्रम साराभाई, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और जब भी बात इसकी आती है तो आपको ध्यान रखना है किस किसके बारे में, इसरो के बारे में, ठीक है ना, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह गया है कि ब्राह्म समाज के संस्थापक कौन है? तो अगर मैं ब्राह्म समाज को लेकर के बात करूं तो इसके संस्थापक हैं राजा राम मोहन राय, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे पूछा यह गया है कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था उस समय भारत का मुगल बादशाह कौन था? तो उस टाइम की अगर हम बात करें तो जो भारत के मुगल शासक थे वो थे अकबर। यहाँ पे जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि निम्नलिखित रोगों में से कौन एक वायरस द्वारा होता है? तो इसमें अगर मैं बात करूं तो जो वायरस के द्वारा होता है वो होता है आपका डिप्थीरिया, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब ये डिप्थीरिया क्या होता है, तो डिप्थीरिया के बारे में अभी मैं बता ही चुका हूं जब मैं लीवर को लेकर के बात करता हूं, ठीक है ना। तो लीवर क्या कहता है भाई, डिप्थीरिया एक बीमारी है जो कि जो आपका लीवर की सूजन का कारण बनती है, ठीक है ना, यहाँ पे सूजन पहुंचाती है, जिसके कारण क्या भाई आगे चल करके आपको कैंसर वगैरह के चांसेस देखने को मिलते हैं। आगे हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे पूछा यह गया है कि सोनोग्राफी में प्रयोग होता है।
सोनोग्राफी की अगर मैं बात करूं तो सोनोग्राफी में प्रयोग होता है आपका पराश्रव्य तरंगे, जिसको बोलते हैं अल्ट्रासोनिक वेव, ठीक है, इसको लेकर के ध्यान रखिएगा। अब ये सोनोग्राफी क्या है भाई? देखिए जब हम शिप को लेकर के बात करते हैं, पानी वाले जहाज को लेकर के, ठीक है ना, तो इसके अंदर एक लगा होता है ट्रांसमीटर, एक लगा होता है रिसीवर, जो क्या करता है, इसकी गहराई को मेजर करता है, उसी को बोलते हैं सोनोग्राफी। अब सोनोग्राफी में भाई कौन सी तरंगें यूज होती हैं? पराश्रव्य तरंगें यूज होती हैं, बिल्कुल ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में किस महीने में शुरू किया गया था? एग्जैक्टली आपसे टाइम पूछ लिया गया है, तो भाई ये तो आपका अगस्त में हुआ था, ठीक है ना। तो कब अगस्त में? 8 अगस्त, 8 अगस्त 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि भारत में पंचायती राज प्रणाली कब शुरू की गई थी? तो पंचायती राज जो प्रणाली है वो आपका 1959 ईस्वी में शुरू करी गई थी। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट, यानी कि सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि भारत के किस शहर में जंतर मंतर स्थित है? सभी को पता होना चाहिए, बच्चे बच्चे को बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, है ना, दिल्ली में, सभी को पता है ना, दिल्ली में है आपका जंतर मंतर, जहां पे धरना प्रदर्शन वगैरह ज्यादा होता है। आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि बेसबॉल के मैच में प्रत्येक पक्ष कितने खिलाड़ी होते हैं? तो बेसबॉल को ध्यान रखिएगा 9 खिलाड़ी होते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे मैं बात कर लेता हूं, पूछा गया है कि यांत्रिक ऊर्जा को, ठीक है, विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अंग्रेजी की बात करें तो बोलेंगे मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कौन करता है? तो ये करता है डायनेमो। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो डायनेमो होता है वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे बात कर लेते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा यह गया है कि योजना आयोग का गठन कब किया गया?
योजना आयोग की बात करी गई है तो सन 1950 में योजना आयोग का गठन किया गया। अब ये जो योजना आयोग है, ठीक है ना, अब इसको क्या कर दिया गया है? नीति आयोग। क्या करा गया है भाई? नीति आयोग कर गया, कर दिया गया है। अब नीति आयोग की बात करें, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? National institution for transforming India. इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? जो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। यानी कि प्रेजेंट टाइम में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र मोदी जी हैं। ध्यान रखिएगा, सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। जो योजना आयोग है इसका नाम बदल करके अब नीति आयोग कर दिया गया है। आगे बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि पलासी का युद्ध कब हुआ था? तो पलासी का युद्ध हुआ था सन सत्रह सौ सत्तावन में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अच्छा, एक बात यहां पे ये पूछी जाती है भाई, पलासी क्या है? पलासी एक जगह का नाम है, ठीक है ना, कहां पे? मुर्शिदाबाद, ठीक है, गंगा नदी के किनारे जो है वो पलासी एक जगह का नाम है। अब ये जो युद्ध हुआ था वो हुआ था आपका ईस्ट इंडिया कंपनी, साथ ही साथ बंगाल के नवाब की सेना, इन दोनों के बीच में ये युद्ध हुआ था, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। पूछा यह गया है कि इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता हैं, तो इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता की बात करें तो ये हैं जे जे थॉम्सन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहां पे बात करी जा रही है चार्जेस को लेकर के, मैं आपको पूरा समझा देता हूं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तीन होते हैं, तो इसको कैसे याद करेंगे? इसको याद करेंगे ईट पर नाची, ठीक है ना, ईट पर नाची से याद करेंगे। ई से इलेक्ट्रॉन, टा से टॉमसन, पा से प्रोटॉन, रा से रदरफोर्ड, ना से न्यूट्रॉन, चा से चैडविक। तो ये तीनों नाम ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह, तो ये है आपका बुध, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, पूछा यह गया है कि रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत के राष्ट्रीय गान के अलावा किस और देश का राष्ट्रीय गान लिखा है? तो ये कहां का लिखा है? ये लिखा है आपका बांग्लादेश का, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। रविंद्रनाथ टैगोर जी ने भारत के अलावा बांग्लादेश का भी राष्ट्रीय गान लिखा हुआ है। बांग्लादेश की राजधानी क्या है भाई? ढाका, और यहाँ की मुद्रा क्या है? टका। तो ये दोनों बातें भी ध्यान रखिएगा। आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा करी जाती है? ये करी जाती है राज्यपाल के द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
आगे हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी। सुप्रीम कोर्ट के बारे में पूछा गया है कि स्थापना कब हुई थी, सन 1974 में की गई थी, यानी कि option number B correct answer होगा। आगे बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि खजुराहो स्थित है, खजुराहो कहां पे है? तो खजुराहो है आपका मध्य प्रदेश में, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि किस राज्य में, किस राज्य में मलयालम भाषा बोली जाती है? तो ये आपका कहां पे बोली जाती है? केरल राज्य में। Option number A correct answer होगा गाइस, ध्यान रखिएगा, मलयालम भाषा केरल राज्य में बोली जाती है। आगे बात करें, पूछा यह गया है कि जलियांवाला बाग किस शहर में स्थित है? तो जलियांवाला बाग आपका अमृतसर है ना, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जलियांवाला बाग आपका अमृतसर में स्थित है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, किस देश को झीलों का देश कहा जाता है? तो ये कहते हैं किसको? फिनलैंड को। Option number C correct answer हो जाएगा, फिनलैंड को झीलों का देश कहते हैं। लास्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह गया है कि कौन सा शहर जापान की राजधानी है? तो ये जो टोक्यो शहर है ये जापान की राजधानी है। बीजिंग जो है ये आपका चाइना की है। कैनबेरा जो है ये आपका ऑस्ट्रेलिया की है। ध्यान रखिएगा, एक देश है ऑस्ट्रेलिया जिसकी राजधानी है कैनबेरा, और इसी से मिलता जुलता एक देश और है जिसका नाम है ऑस्ट्रिया, उसकी राजधानी है वियना। तो ये दोनों बातें ध्यान रखिएगा। सो गाइस, ये थे 30 महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपको देखने को मिलेंगे सभी पुलिस के EXAM में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो एक बार लाइक जरूर करिएगा गाइस, अपने दोस्तों तक शेयर करिए कि भाई जैसे आपके लिए ये हेल्पफुल रहा है आपके दोस्त के लिए भी ये हेल्पफुल रहे, ठीक है। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE कर लें। So friends, thank you and all the very best for your examination.